कॉलेज में हम सी प्लस प्लस पढ़ते रह जाते हैं और कंपनी में जाके हमें out of syllabus nodejs लिखने को बोल देते हैं।
का बवासीर बना दिए हो?
अगर हमें पता होता कि companies में आजकल क्या टेक्नोलॉजीज यूज़ हो रही हैं, क्या tech stack यूज़ हो रहा है, तो हम उसी अकॉर्डिंग प्रिपेयर करेंगे, वही चीज़ों को हम कॉलेज में प्रैक्टिस करेंगे ताकि companies हमें ईजिली हायर भी कर लें
सैलरी कितना लोगे भैया? डिस्कस कर ले।
और companies में जाके हमें काम करना मुश्किल भी ना हो। तो इसीलिए इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि मैंने अपने पाँच साल के एक्सपीरियंस में चार अलग अलग companies में FAANG से लेके बहुत छोटे startups तक क्या क्या tech stack पे काम किया है, क्या क्या backend frameworks, क्या क्या frontend frameworks, caches, databases क्या क्या मैंने यूज़ किए हैं और जनरली आजकल companies में क्या यूज़ होता है, बड़ी companies में क्या यूज़ होता है, छोटी companies में, startups में क्या यूज़ होता है, वो सब हम इस video में डिस्कस करने वाले हैं।
बदल बदल बदल।
उससे आपको आइडिया लग जाएगा कि आपको अभी कॉलेज में किस चीज़ पे ज़्यादा फोकस करना है और जो companies में जाके मैंने फ्रस्ट्रेशन फेस किया है वो आपको नहीं करना पड़ेगा।
परेशान हो गए हम लोग।
एंड video स्टार्ट करने से पहले अगर आपको मेरे चैनल पे कोई भी video आज तक हेल्पफुल लगा है, यूजफुल लगा है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना।
प्लीज।
उससे चैनल को ग्रो करने में और मुझे काफ़ी हेल्प होती है। और चलिए अब video स्टार्ट करते हैं। सो, सबसे पहले मैं गया इंटर्नशिप करने। अपने कॉलेज के सेवन सेमेस्टर में मैं छः महीने वाली इंटर्नशिप करने गया। एंड मेरे कॉलेज में हमारी सीजीपीए के बेस पे ही कोई भी कंपनी दे देते हैं विदाउट एनी इंटरव्यू, तुम्हें किसी भी कंपनी में इंटर्नशिप के लिए भेज देते हैं।
क्या बात कर रहे हैं बाबा?
जिनका सीजीपीए अच्छा होता है उनको Amazon, Microsoft भेज देते हैं और जिनका कम होता है, मेरे जैसे लोग होते हैं, उनको ऐसी companies में भेज देते हैं जिनका कभी नाम भी नहीं सुना होता। That's the sad reality of low CGPA students. मुझे भी एक ऐसी ही कंपनी में भेजा गया जिसका मैंने पहले कभी नाम नहीं सुना था। उसका नाम था सिमेंटिक सॉल्यूशंस। आपने शायद सुना हो, और पुणे में ये कंपनी थी। थोड़ा जब मैंने सर्च किया कि यार ये सिमेंटिक है क्या, तब मुझे पता चला ये वही कंपनी है जो नॉर्टन एंटीवायरस बनाती है। बचपन में मैंने काफ़ी यूज़ किया था नॉर्टन एंटीवायरस और उसी की वजह से मेरा पीसी हमेशा स्लो चलता था।
बदला जरूर लेंगे डेढ़ फुटिया।
तो वहाँ जब मैं गया तो हम सब जो इंटर्न्स आए थे कॉलेज से, उन सबको एक रिसर्च टीम में डाला गया। सब लोगों को अलग अलग प्रोजेक्ट्स मिले और इंटरेस्टिंगली, सरप्राइजिंगली जो मुझे प्रोजेक्ट मिला वो मशीन लर्निंग के ऊपर था। पूरा एआई डीप लर्निंग इस पे था। एंड वो प्रोजेक्ट ऑनेस्टली था भी काफ़ी इंटरेस्टिंग। मुझे वहाँ जाने से पहले मशीन लर्निंग, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का थोड़ा थोड़ा आइडिया था, क्योंकि मैंने कॉलेज में एक कोर्स किया था, जो इलेक्टिव कोर्सेज होते हैं वो मैंने किया था मशीन लर्निंग का। बट मुझे कुछ ऐसा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस नहीं था, बस मैंने थियोरेटिकल थोड़ा पढ़ा था, मुझे पता था क्या क्या मॉडल्स होते हैं, क्या चीज़ें होती हैं, ये सब मुझे थोड़ा सा आइडिया था, बट मैंने ऐसे कुछ बना के नहीं देखा था कभी। फिर मैंने प्रोजेक्ट बनाना स्टार्ट किया और उसके लिए मुझे काफ़ी रिसर्च पेपर्स पढ़ने पड़े, क्योंकि जो प्रोजेक्ट था वो काफ़ी रिसर्च ओरिएंटेड था। बहुत मशीन लर्निंग के मैंने नए कॉन्सेप्ट सीखे, डीप लर्निंग स्पेसिफिकली मैंने यूज़ किया, उसके काफ़ी मैंने कॉन्सेप्ट सीखे। मुझे पता चला कि एक्चुअली रियल लाइफ में मशीन लर्निंग और ये सब चीज़ें कैसे यूज़ करती हैं companies. पहले मुझे थोड़ा बस ऐसे हवा में ही कॉन्सेप्ट लगता था कि हाँ ये है, ज़्यादा शायद यूज़ होता नहीं होगा, क्योंकि शायद इतना एडवांस नहीं हुआ है ये सब चीज़ें अभी, बट एक्चुअली टर्न्स आउट कि companies काफ़ी यूज़ करती हैं। और आजकल तो आप देख ही रहे हो कितना एआई का ज़माना आ गया है, बट उससे पहले भी थोड़ा थोड़ा तो यूज़ होता ही था। तो वहाँ मुझे इतना कोड लिखने को तो नहीं मिलता था क्योंकि काफ़ी रिसर्च टाइप प्रोजेक्ट था, बस मुझे पढ़ना होता था, नए नए आइडियाज़ लेके आने होते थे, अपने जो मेरे मेंटर्स थे उनके साथ डिस्कस करना होता था। बट जो भी मैंने कोड लिखा वो मोस्टली पाइथन में ही लिखा। काफ़ी सारी स्क्रिप्ट्स बनाई मैंने पाइथन में, वो मैंने किया। और काफ़ी सारी मशीन लर्निंग लाइब्रेरीज जो होती हैं पाइथन में वो यूज़ की, जैसे नमपाई, साइपाई, पांडाज, ये सब मैंने काफ़ी यूज़ किए। तो बस tech stack वहाँ पे नाम का ही था, बस यही था पाइथन और कुछ लाइब्रेरीज उसकी। वहाँ पे जाके मुझे ज़्यादा कुछ शौक नहीं लगा क्योंकि पाइथन और थोड़ा बहुत मशीन लर्निंग मुझे पहले से ही आता था, तो कुछ मुझे ऐसे चैलेंजेस फेस नहीं करने पड़े। एक्चुअल शौक मुझे तब लगा, चैलेंजेस मैंने तब फेस किए जब मैं अपनी फर्स्ट जॉब में गया। बट उससे पहले बात कर लेते हैं गिव अवे की। मैंने रिसेंटली लॉन्च किया है ये सुपर कूल t-shirt जो मैंने अभी पहनी हुई है, आप देख ही सकते हो, पीछे से भी देख लो, आराम से देख लो। इसमें आपको ब्लैक, रेड और व्हाइट कलर्स भी मिल जाएंगे। सुपर कंफर्टेबल कॉटन से ये t-shirt बनी हुई है, बहुत ही ज्यादा कंफर्टेबल है, मैंने अभी पहनी हुई है, गर्मी में मजा आ रहा है, इस लिंक पे जाके आप बाकी डिटेल्स भी देख सकते हो t-shirt के बारे में और खरीद भी सकते हो for only five ninety nine rupees.
मजा आया।
And इस video में तीन लकी विनर्स को ये t-shirt मैं बिल्कुल फ्री में देने वाला हूँ। जो भी कलर में आप t-shirt चाहो आपको मिलेगी और जो भी साइज में आप चाहो ऑब्वियसली वो भी मिलेगी। इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए आपको कुछ भी नहीं करना, बस आपको comment सेक्शन में जाना है और मुझे बताना है कि आप अभी कौन सा tech stack सीख रहे हो या कौन सा tech stack use कर रहे हो। मैं जानना चाहता हूँ आप लोग आजकल क्या पढ़ रहे हो। तीन दिन है आपके पास ये सब करने के लिए और ट्वेल्थ अप्रैल को रिजल्ट्स मैं अनाउंस कर दूंगा। अपने इंस्टाग्राम पे भी मैं रिजल्ट्स को अनाउंस करूंगा और जो भी आपके कमेंट्स होंगे जो विनर्स के होंगे उनको रिप्लाई भी करूंगा और उनके साथ कॉन्टैक्ट करूंगा। तो जल्दी से जाके comment कर दो नीचे। और अगर वैसे भी आपको ये t-shirt खरीदनी है तो आप खरीद सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जल्दी खरीदो before it gets sold out. Now let's go back to the video. मेरी फर्स्ट जॉब एक startup में थी, छोटा सा startup था जिसका नाम है ग्रेडअप, शायद आप लोगों ने सुना होगा। रिसेंटली उसको बायजूस ने भी एक्वायर किया है। उस टाइम काफ़ी छोटी सी टीम थी, इंजीनियरिंग में सिर्फ दस पंद्रह लोग ही थे जो कि पूरा back end, front end, app ये सब चीज़ों को हैंडल करते थे। वहाँ जाके मुझे समझ में आया कि असली में इंजीनियरिंग होता क्या है, कैसे स्पीड पे लोग काम करते हैं, कैसे चीज़ों को लॉन्च करते हैं, एग्जीक्यूट करते हैं। वहाँ जाने से पहले मैंने लाइफ में थोड़ा थोड़ा सा फ्रंट एंड इंजीनियरिंग किया हुआ था, मुझे H T M L, C S S, JavaScript थोड़ा आइडिया था, मैंने कुछ छोटी मोटी चीज़ें बनाई थी, बट बैक एंड पे मैंने कभी काम नहीं किया था और वहाँ जाते ही मुझे backend engineer बना दिया गया। और जब आप किसी startup में काम करते हो, स्पेशली किसी छोटे startup में, तो आपको कुछ सीखने का भी टाइम नहीं दिया जाता। ऐसा नहीं है कि आपकी पहले ट्रेनिंग्स होंगी एक महीना दो महीना, ऐसा कुछ भी नहीं होता। ना कोई एचआर वाली ट्रेनिंग्स, पॉश, ये सब ट्रेनिंग्स, ना कोई ये टेक्निकल ट्रेनिंग्स, कुछ भी नहीं ऐसा होता। मुझे बस पाँच दिन मिले Node J S, databases, Elasticsearch, Cassandra, Redis, ये सब सीखने के लिए। पाँचवें दिन तो मुझे टास्क ही असाइन हो गया था कि ये काम है, तुम्हें करना पड़ेगा दो दिन में।
तो चलिए शुरू करते हैं।
और धीरे धीरे फिर मैं काम करते करते ही चीज़ों को सीखता गया, क्योंकि जितना आप काम करते हो उतना ही आप ज़्यादा सीखते हो। अगर आप बस बैठ के पढ़ते रहोगे, ट्यूटोरियल्स देखते रहोगे, फिर उससे कुछ नहीं सीखोगे। काम करने से ही आप एक्चुअली सीखते हो। बहुत सारी मैंने वहाँ पे गलतियाँ भी की, ऐसा नहीं है कि मैंने सब कुछ ऐसे मैं परफेक्टली करता गया।
सॉरी सॉरी, गलती हो गई, गलती हो गई सर जी।
अराउंड एक साल मैंने उस कंपनी में लगाया और उस टाइम में मैंने बहुत सारे frameworks पे, बहुत सारी टेक्नोलॉजीज पे काम किया। बैक एंड frameworks की अगर बात करें तो वहाँ पे मैंने nodejs use किया, क्योंकि वहाँ सब कुछ nodejs में ही था।
और मैंने देखा है मोस्टली startups में इसी टाइप की frameworks यूज़ होते हैं, जैसे nodejs बहुत ही ज़्यादा कॉमन है आजकल। थोड़ा मैंने वहाँ पे फ्रंट एंड पे भी काम किया, बहुत ज़्यादा नहीं किया, बस छोटे छोटे चेंजेस किए जो कि रिएक्ट में किए। कुछ डेटाबेसेस भी मैंने सीखे। एसक्यूएल डेटाबेस की अगर बात करें तो वहाँ पे पोस्टग्रेस यूज़ होता था, और अगर नो सीक्वल की बात करें, नो एसक्यूएल जो भी आप बोलो, तो उसमें कैसेंड्रा करके एक डेटाबेस है वो यूज़ होता था, और इलास्टिक सर्च भी काफ़ी यूज़ होता था। और कैशिंग पे आए तो मोस्टली रेडिस ही यूज़ होता था। messaging queue की अगर बात करें तो रैबिट एमक्यू करके एक होता है, वो यूज़ किया जाता था। अगर आप किसी भी अर्ली स्टेज startup पे जाओगे तो आपको एक काफ़ी सिमिलर सा ही स्टैक देखने को मिलेगा। बाकी ऑब्वियसली AWS की जो सर्विसेज होती हैं वो यूज़ होती थी, EC2, S3, ये सब ये भी यूज़ होती थी। और हाँ, एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है जो आजकल काफ़ी चल रही है, that is serverless architecture. तो उसके लिए एक AWS लैम्डा एक टूल होता है, एक सर्विस होती है, वो भी मैंने वहाँ पे यूज़ किया। पहली बार मैंने वहाँ पे वो सीखा था और वो काफ़ी यूज़ किया।
ठीक है, समझ गया।
और एक और काफ़ी मैंने डोमेन, इंटरेस्टिंग डोमेन वहाँ पे एक्सप्लोर किया जिसमें मैंने काम किया। तो वहाँ पे जो हमारे डेटा इंजीनियर थे उस टीम में एक ही बंदा था और उसने छोड़ दिया था और कंपनी एक नया डेटा इंजीनियर ढूंढ रही थी।
ठीक है भाई, मैं चलता हूँ।
ओके।
तो कुछ टाइम के लिए मुझे वो वाला काम दिया गया और उसमें मैंने गूगल बिग क्वेरी करके एक टूल होता है वो यूज़ किया। उसमें मैंने बहुत ऐसे बड़ी बड़ी एसक्यूएल क्वेरीज लिखना सीखा, इतनी इतनी बड़ी एसक्यूएल क्वेरीज उसमें लिखनी होती हैं वो मैंने सीखा। और एक अपाचे एयरफ्लो होता है वो मैंने वहाँ पे सीखा। बहुत सारी पाइथन स्क्रिप्ट भी लिखी मैंने वहाँ पे। और क्योंकि मैंने लाइफ में कभी भी इस टाइप का काम नहीं किया था तो एक साल में मुझे वहाँ पे बहुत ज़्यादा नई चीज़ें सीखने को मिली। जितना मैंने वहाँ पे एक साल में सीखा शायद मैंने अगले चार साल में भी नहीं सीखा। ग्रेडअप उस टाइम पे एक छोटा सा startup था और उसको छोड़ने के बाद मैं थोड़े बड़े startup में गया जिसका नाम था ओयो। और जैसे जैसे आप थोड़ी बड़ी कंपनी में जाते हो आप देखते हो कि tech stack वैसे ही चेंज होता रहता है और इसी टाइप के डिफरेंसेस मुझे वहां जाके दिखे। तो अब बात करते हैं कि ओयो में मैंने किस टाइप के tech stack पे काम किया। वहां पे जाके एक मैंने बिल्कुल ही नया बैकएंड फ्रेमवर्क देखा जिस पे मैंने काफ़ी काम किया। इससे पहले मैंने शायद नाम इसका सुना था बट कभी काम नहीं किया था। उसका नाम था रूबी ऑन रेल्स। और शायद आप लोगों को लगता होगा कि किसी भी नई कंपनी में जाके वो लोग टाइम देते होंगे ये सब चीज़ें सीखने के लिए कि हाँ बैठ के आप रूबी ऑन रेल्स सीख लो, बट ऐसा ऑनेस्टली नहीं होता। कुछ ऐसा ट्रेनिंग्स नहीं होती रूबी ऑन रेल्स सीखने की या कोई भी नई टेक्नोलॉजी सीखने की, एंड ऑनेस्टली इसकी ज़रूरत भी नहीं है। जैसे जैसे आपको एक्सपीरियंस होता रहता है आप कोई भी टेक्नोलॉजी, आप कोई भी फ्रेमवर्क बहुत ही ईजीली सीख जाते हो। आप बहुत ही जल्दी चीज़ों को समझने लगते हो और उसमें आप कोड लिखने के लिए रेडी हो जाते हो। आप ऊपर नीचे का कोड देख के, थोड़ा बहुत डॉक्यूमेंटेशन देख के आप खुद ही सब कुछ करने लग जाते हो। वो सिर्फ कॉलेज लाइफ में ही होता है कि आप पहले दो महीने बैठ के जावा सीखोगे, उसके बाद ही आप प्लान करोगे कि हाँ ठीक है अब मैं जावा में कोड लिख सकता हूँ, बट कॉर्पोरेट में ऐसा नहीं होता। वहाँ मैंने बहुत काम किया रूबी पे और वो लोग उसके बाद रूबी से जावा पे माइग्रेट कर रहे थे। जावा में एक फ्रेमवर्क होता है जिसका नाम है स्प्रिंग बूट, तो उस पे वो लोग माइग्रेट कर रहे थे। पहले एक मोनोलिथिक आर्किटेक्चर था, एक मतलब एक सिंगल सर्विस थी, अब वो माइक्रो सर्विसेज की तरफ मूव कर रहे थे। तो बहुत छोटी छोटी नई सर्विसेज बना रहे थे। वो भी मेरे लिए बिल्कुल ही नया था और जैसे जैसे कंपनी थोड़ी बड़ी हो जाती है तो ये माइक्रो सर्विसेज आर्किटेक्चर पे मूव करने लगते हैं। और मैंने देखा है जैसे कंपनी का साइज भी बड़ा हो जाता है तो वो लोग जावा पे मूव करने लगते हैं, Ruby on Rails, Node JS, ये सब चीज़ों को छोड़ देते हैं। एंड बात करें फ्रंट एंड की तो वहाँ पे भी रिएक्ट ही यूज़ होता था। डेटाबेस वहाँ पे भी पोस्टग्रेस ही यूज़ होता था। जैसे मैंने बताया वो काफ़ी पॉपुलर है, कोई भी कंपनी अगर सीक्वल डेटाबेस यूज़ करती है तो Postgres is one of the first choices. NoSQL databases में एरोस्पाइक करके एक डेटाबेस होता है वो यूज़ किया जाता था। और कैशिंग की बात करें तो वहाँ पे भी रेडिस ही था। एंड मैसेजिंग क्यू जो यूज़ होती थी वो वहाँ पे था काफका। ग्रेडअप में रैबिट एम क्यू यूज़ किया जाता था और यहाँ पे था काफका। और मुझे यहाँ पे आगे पता चला कि काफका कितना पावरफुल और कितना इंटरेस्टिंग है। बाकी common AWS services like S three, E C two ये सब भी यहाँ पे भी यूज़ होता था। एंड डिप्लॉयमेंट्स के लिए वहाँ पे AWS की एक सर्विस है इलास्टिक बीन स्टॉक, वो यूज़ की जाती थी, but then they were migrating to Kubernetes. आजकल जो बहुत नई companies हैं, बहुत startups हैं, वो क्यूबरनेटिस की तरफ ही जा रही हैं। मैंने पर्सनली क्यूबरनेटिस पे इतना काम नहीं किया क्योंकि जब उनका माइग्रेशन का प्रोसेस चल रहा था टुवर्ड्स क्यूबरनेटिस, मेरा कंपनी से बाहर जाने का प्रोसेस भी चल रहा था।
वाह।
एंड उस टाइम पे जो सबको शौक होता है कि FAANG कंपनी में जाना है, गूगल Amazon में जाना है, इसके बाद मैंने Amazon ज्वाइन कर ली। और अब बात करते हैं कि Amazon में मैंने किस tech stack पे काम किया है अब तक। Amazon की दुनिया थोड़ी सी अलग है क्योंकि वहाँ पे जो भी tech stack यूज़ होता है वो सब कुछ इंटरनल ही डेवलप्ड है। अगर तुम्हें बाहर का कुछ यूज़ करना हो Amazon में तो उसके लिए आपके पास काफ़ी एक स्ट्रॉन्ग केस होना चाहिए कि इंटरनली ये टूल्स क्यों नहीं है और क्यों अपनी नीड को वो सेटिस्फाई नहीं कर पाएंगे कि हमें बाहर का कोई टूल यूज़ करना पड़ा। क्योंकि जैसे जैसे कंपनी और बड़ी हो जाती है वो इंटरनल टूल्स पे काफ़ी फोकस करने लगती है, उनका इंटरनल टेक काफ़ी स्ट्रांग होता रहता है। जैसे अब तक मैंने Amazon में जितने भी डेटाबेसेस में काम किया है तो हमेशा देखा है मैंने डायनेमो डीबी ही यूज़ होता है, जो कि एक AWS का ही एक टूल है। बैक एंड frameworks की अगर बात करें तो जैसा मैंने बताया, जैसे जैसे कंपनी बड़ी हो जाती है एमएनसीज में मोस्टली जावा ही यूज़ होता है। जावा के frameworks मोस्टली स्प्रिंग बूट और एक जूस फ्रेमवर्क करके होता है वो यूज़ किया जाता है। फ्रंट एंड के लिए अगेन यहाँ पे भी रिएक्ट किया जाता है। तो आपने देखा चाहे कंपनी बिल्कुल छोटी है चाहे एक बहुत बड़ी एमएनसी है, यूज़ रिएक्ट ही करते हैं आजकल। No offence to Angular developers और एनीथिंग, बट मोस्टली जितना मैंने काम किया है रिएक्ट में ही किया है। बट यहाँ पे जो कोड लिखते टाइम लाइब्रेरीज यूज़ करते हैं वो सब इंटरनली ही बना रखी हैं। आप कोई भी बाहर से एनपीएम पैकेज उठा के नहीं डाल सकते, आप सिर्फ इंटरनल लाइब्रेरीज को ही यूज़ कर सकते हो, बाहर की लाइब्रेरीज यूज़ करना अलाउड नहीं है।
वापस रख उसे।
एंड messaging queues की अगर बात करें तो वो भी यहाँ पे इंटरनल ही यूज़ होती हैं। S Q S, S N S आपने नाम सुना होगा, तो वो सब यहाँ पे यूज़ होता है। एंड यहाँ पे भी सर्वरलेस आर्किटेक्चर पे काफ़ी फोकस किया जाता है, लैम्डा काफ़ी यूज़ किया जाता है, ई सी एस, फारगेट, ये सब चीज़ें काफ़ी यूज़ होती हैं। यहाँ पे एक चीज़ अलग है कि जितना मैंने देखा है पहले मेरी पुरानी companies में, जो भी माइक्रो सर्विसेज आपस में इंटरैक्ट करती हैं वो रेस्ट एपीआई के थ्रू करती हैं, बट यहाँ पे आरपीसी फ्रेमवर्क यूज़ किया जाता है which is very fast compare to REST और सोप। सो आई होप इस video से आपको आइडिया लग गया होगा कि किस टाइप की कंपनी में किस टाइप का tech stack यूज़ किया जाता है। और अगर आपको video अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलना। एंड अगर आप अभी डेवलपमेंट स्टार्ट कर रहे हो तो आपको रोड मैप चाहिए होंगे, तो फ्रंट एंड और बैक एंड दोनों का रोड मैप मैंने बनाया है recently, you can check that out. And कोई भी डाउट होंगे आपके वो comment सेक्शन में ज़रूर पूछना। Until next time, good bye, see you soon.